लोकसभा चुनाव का तारीखों का ऐलान हो चुका है। प्रदेश में दो चरणों में लोकसभा चुनाव होने हैं, उन्नीस अप्रैल और छब्बीस अप्रैल। चार जून को मतगणना हो जाएगी। मेरे पास साथ सह संयोजक BJP के KULDEEP DHANKAR जी हैं, उनसे बात कर लेते हैं, कुछ जान लेते हैं। सर, आपने प्रेस वार्ता की है, क्या पूरा मुद्दा रहा होगा प्रेस वार्ता?
देखिए, कांग्रेस के प्रत्याशी हैं लोकसभा अजमेर के श्री रामचंद्र चौधरी जी। उनके द्वारा कल एक कार्यकर्ताओं की बैठक में हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की गई, उसकी मैं निंदा करता हूँ और इसको हम बर्दाश्त भी नहीं करने वाले। ऐसे प्रधानमंत्री जिन्होंने हिंदुस्तान के किसान का मान सम्मान बढ़ाने का काम किया, किसान सम्मान निधि कर किसने शुरू करी तो माननीय मोदी जी ने करी, और ऐसे व्यक्ति के खिलाफ इस प्रकार टिप्पणियां करना, और कांग्रेस लगातार कांग्रेस के नेता आज ये पहली बार नहीं है, बार बार इस प्रकार की टिप्पणियां करते हैं जो लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। मैं उनको सलाह भी देना चाहता हूं कि चुनाव लड़िए, ये लोकतंत्र का महायज्ञ होने जा रहा है, इसमें आप भी अपनी आहुति दीजिए और राष्ट्र के निर्माण में आप भी अपना सहयोग प्रदान करिए। बार बार लगातार टिप्पणियां, आपको ध्यान है टीएमसी के एक सांसद ने भी महामहिम उपराष्ट्रपति महोदय जगदीप धनखड़ जी के खिलाफ इस प्रकार का एक बयान दिया था, जिसमें स्वयं इनके कांग्रेस के नेता राहुल गांधी के द्वारा वीडियो बनाया गया था। तो इनको चरित्र को दर्शाता है कि कांग्रेस की करनी और कथनी में कितना फर्क है।
सबसे बड़ा सवाल कि किस प्रकार से एक सीट बाकी रह गई आपकी, अभी उम्मीदवार घोषित नहीं हुआ, क्या?
देखिए, केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी, उसमें हमारी ये 25 सीट है, इसका भी की घोषणा बहुत जल्दी करने वाले हैं, क्योंकि अब बैठक इसमें मीटिंग थी नहीं, अब मीटिंग होती है, इसका पूरा इसको सॉर्ट आउट कर देंगे।
विपक्ष में कांग्रेस बैठी है, पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot ने आरोप लगाए हैं कि BJP लगातार भ्रमित करती है पब्लिक को, धोखा करती है, झूठ बोल के चुनाव जीतती है।
देखो, गत पांच सालों में गहलोत जी की सरकार ने राजस्थान की जनता को हमेशा इस प्रकार आ, मतलब बहकाने का काम भी किया है और बार-बार इमोशनल, मैं कहूँ ब्लैकमेलिंग करते थे ये लोग। मैं खुलकर कह रहा हूं आज, ईआरसीपी के नाम पर किन्होंने राजनीति करी? कांग्रेस पार्टी ने। ईआरसीपी कौन लेकर आए थे? हम भाजपा के लोग। 2017 में हमें लेकर आए थे और पांच सालों तक इन्होंने किया कुछ नहीं और लगातार राजस्थान की जनता को भ्रमित करते रहे कि ईआरसीपी को भाजपा के लोग लेके नहीं आ रहे हैं। और हमारी सरकार वापस आई है, मध्य प्रदेश में हमारी सरकार आई है, तो वापस हमारी दोनों सरकारों ने बैठकर उसमें समझौता किया है और ईआरसीपी को हमने लागू करने का काम किया। तो कांग्रेस के आदत में है सब ये कि राजस्थान की जनता को, पूरे देश की जनता को इस प्रकार ये गुमराह करके और वोट लेना चाहते हैं। अब हिंदुस्तान की जनता समझ चुकी है और वो इनसे बहुत ज्यादा समझदार है कि उनको निर्णय क्या करना है, और ये इनकी निराशा है, हताशा है। और राजस्थान में 25 में से 25 सीटें भारतीय जनता पार्टी के आने वाली हैं, इनका खाता भी नहीं खुलने वाला। इसलिए इनके नेता इस प्रकार के लगातार बयानबाजी करते रहते हैं।
क्या विशेष टिप्पणी अगर बता सके कैमरा के सामने कि क्या अभद्रता की थी, अभद्र टिप्पणी की थी उन्होंने, बताएं।
ये ना बहुत सारे विषय है जो मैं कैमरे के सामने बोल भी नहीं सकता। मैं आपको एक बार वीडियो पोस्ट कर दूंगा, उसको आप भी देख लेना। भाजपा के लोग इस प्रकार की जो टिप्पणियां कांग्रेस के लोग करते हैं, उनको बोलकर बता भी नहीं सकते, क्योंकि हम तो संस्कारित लोग हैं। और इनकी पार्टी नेताओं को भी कहना चाहता हूं कि आप अपने नेताओं को जिनको प्रत्याशी बना रहे हो, जिनको 18 से 20 लाख मतदाता उनको अपना मत का दान करने वाले हैं, जो जनता का सेवक बनना बनने की इच्छा रखते हैं, उनको समझाइए, उनको ट्रेनिंग दिलाइए कि इस प्रकार जनता का और नेताओं का अपमान ना करें। इससे आप लोग चुनाव जीतने वाले नहीं हो। जनता में बड़ा भारी आक्रोश राजस्थान में किस प्रकार मोदी जी के खिलाफ टिप्पणी की है, और साथ ही इनके अभी कितना समय हुआ, डेढ़ महीना भी नहीं हुआ, इनके टीएमसी के सांसद ने महामहिम उपराष्ट्रपति मोदी के खिलाफ भी इस प्रकार का बयान जारी किया, और इनके स्वयं के नेता राहुल गांधी जो अपने आप में कहते हैं मैं प्रधानमंत्री का दावेदार हूं, वो वहां खड़े होकर वीडियो बना रहे हैं। इससे ज्यादा शर्म की बात तो इनके लिए हो ही नहीं सकती।
प्रधानमंत्री narendramodi ने भी राहुल गांधी को पप्पू बताया है।
देखिए, वो अपने मुंह से कभी कोई बात नहीं कहते। देश की जनता पप्पू मानती है तो मानती है, उसमें हम क्या कर सकते हैं? देश की जनता मान रही है।
एक पीएम, पीएम होने के नाते उनको ये भाषा।
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने हमेशा अपने गरिमा में रहकर माननीय मोदी जी के बारे में किसी को कहने की आवश्यकता है क्या? जिन्होंने भारत देश का सम्मान पूरी दुनिया में बढ़ाने का काम किया है, ऐसे प्रधानमंत्री को तो इन विपक्षी दलों को भी जाकर प्रणाम करना चाहिए। कांग्रेस के टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं, कुछ दो तीन प्रांतों में आपने देखा इनकी इनकी सरकारें थी, बाकी पूरे हिंदुस्तान के पटल पर से कांग्रेस का नामो निशान नहीं रहा। और मैं आज कहना चाह रहा हूं कि कांग्रेस का बिल्कुल सुपड़ा साफ है, कांग्रेस की सीटें राजस्थान में इनका खाता भी नहीं खुलेगा और इनके प्रत्याशी लाखों लाखों मतों से चुनाव हारने वाले हैं। और इससे परेशान होकर कांग्रेस के नेता हमारे नेताओं का सहारा लेकर चुनाव जीतना जा, जा, जीतना चाहते हैं, वो संभव नहीं है।
एक अंतिम सवाल आपसे ये कि घरेलू गैस सिलेंडर के लिए कल जैसे नामांकन का अंतिम दिन था, तो मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot ने भी टिप्पणी की है। लोकसभा प्रत्याशी जयपुर शहर से प्रताप सिंह खचारिया ने कहा कि साढ़े चार सौ में देने का वादा किया था, लेकिन हाल फिलहाल फूक के वो जो रेट है पाँच सौ रुपये वो लग रही है।
देखिए, ये इनके बात का तो मैं क्या जवाब दूं? इनको तो आपने पहले सुना, सरकार में मंत्री थे और बड़े-बड़े दावे करते थे, पोल खुली ना जयपुर शहर में। एक हमारे ऐसे एक विचारक के रूप में आए गोपाल शर्मा जी, एक झटके में चुनाव फिसल गया इनके हाथ से। ये तो खुद अपने आप देखिए कि भाजपा जो कहती है वही करती है। हमने राजस्थान में, हमने पहले मैनिफेस्टो में कहा था कि राजस्थान में जो पेपर लीक हुए हैं उस पर कार्रवाई करेंगे। हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री बनने के बाद श्री भजनलाल शर्मा जी ने कार्रवाई करी ना, एसआईटी का निर्माण भी किया, लगातार कितने लोगों के खिलाफ गिरफ्तारियां हुई, लगातार हम इस पे, पूरा इसको एक्सरसाइज कर भी कर रहे हैं, उसको वॉच कर रहे हैं, सब देख रहे हैं। राजस्थान में कानून व्यवस्था को बनाने का हम लोगों ने काम किया है। पांच साल में ये जंगल राज था राजस्थान में, जिसको ठीक करने का काम भी हमारी सरकार ने, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय भजनलाल शर्मा जी ने किया।
गैस सिलेंडर के बारे में मैंने पूछा।
मैंने कहा ना, अभी इनके केवल बयान है, बयानों पर मत जाइए, जो भाजपा ने कहा उसको हम पूरा करेंगे।
उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि वेंडर पॉलिसी कांग्रेस ने बनाई थी, जैसे भजनलाल की डबल इंजन सरकार आई, दो लाख को बेरोजगार कर दिया गया।
देखिए, मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि ये पांच साल के राज में इन्होंने कितना रोजगार नौजवान को दिया है। अगर नौजवान के साथ ये रोज, अगर ये उनको, उनके भले की सोचते तो राजस्थान में पे, पेपर लीक होते क्या? लगातार पेपर लीक होते रहे। मैंने कहा राजस्थान के नौजवान के साथ, राजस्थान के किसान के साथ, राजस्थान के मजदूर के साथ, राजस्थान के माताओं बहनों के सम्मान के साथ जो खिलवाड़ इन लोगों ने किया पांच साल में, उसका परिणाम है कि आज ये विपक्ष में जाकर बैठ गए। ये केवल बयानबाजी करते हैं, सच्चाई पर धरातल पे कहीं भी ये लोग नहीं है। केवल आते हैं, चुनावी समय होता है, बयानबाजी करते हैं, इसके ऊपर अपना अपने काम में लग जाता है।
आपने बात कही कि बेरोजगारों को लेकर, लेकिन जैसे भजनलाल शर्मा की सरकार आई और उसी समय से प्रदेश में पिछले दिनों आचार संहिता तक धरने प्रदर्शन शुरू हो गए थे, आधा दर्जन से ज्यादा धरने चल रहे थे, युवा और बेरोजगार, और सबसे खास बात महिला वहां पे मौजूद थी। क्या कहेंगे आप?
देखिए, इनके पांच साल के कांग्रेस के शासन में जो इन्होंने पाप कमाए हैं, हमको समय कितना मिला है अभी? तीन महीने का समय हमें हुआ है। लोकसभा चुनाव हमारे सामने है। लोकसभा चुनाव आज ही तो हमारा कार्यकाल पूरा नहीं हो रहा। राजस्थान के नौजवान बेरोजगार को रोजगार भी देंगे, महिलाओं के सम्मान के लिए भी काम करेंगे और राजस्थान के विकास को आगे की प्रगति पथ पर हम लेके जाएंगे। हमारा विजन है, इस कांग्रेस का विजन नहीं है। हमेशा कांग्रेस जब जब यहाँ राजस्थान में राज में आई तब तक राजस्थान की जनता को हमेशा विकास की दृष्टि से उपेक्षा की गई। यहाँ के प्रत्येक वर्ग को इन उपेक्षा का शिकार बनाने का काम किया है। अब आप देखिए, लोकसभा चुनाव के बाद हम सारा जो हमारा भाजपा का विजन है उस विजन को हम पूरा करेंगे। जो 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 हमने चुनावी घोषणा पत्र में कहा था उन सब बातों को पूरा करने वाले।
धरने उस समय शुरू हुए थे जब राजीव गांधी युवा मित्र की पांच हजार जो योजना थी उसमें लगे थे, उनको बेरोजगार कर दिया गया था।
देखिए, मैंने कहा ना, मेरी भी नगर पालिकाएं बहुत सारी हैं, बहुत सारे लोग कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लगे हुए थे, उनको हटा दिया गया, वो हटेंगे भी। मैं तो इतना कहना चाहता हूं कि जो पात्र लोग होंगे उनको काम मिलेगा। पात्र लोग जो भी होंगे वो किसी वर्ग के होंगे, राजस्थान के किसी कोने के होंगे, उनको लाभ मिलेगा।
तो ये हमारे साथ KULDEEP DHANKAR थे जो bjp के सह संयोजक चुनाव समिति के। उन्होंने साफ कर दिया है कि जो पात्र लोग होंगे उनको, जो रोजगार के लिए पात्र होंगे उनको जरूर रोजगार मिलेगा और जो रही बात गैस सिलेंडर जो साढ़े चार सौ में वो भी पूरा होगा। लेकिन हाल फिलहाल आचार संहिता लगी हुई है और तीन महीने का समय कम होता है, इसलिए ये जो योजना है वो लागू नहीं हुई। ऐसे में अब देखने वाली बात होगी कि किस प्रकार से bjp है वो अपने वायदे जो है वो कैसे पूरे कर पाती है। सहयोगी अपना पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.